नमस्कार मैं अडवोकट सौरक कुनाल स्वागत है आपका हमारे इस YouTube चैनल पे यहाँ पे हम चर्चा करते हैं आपके कानूनी समस्याओं के बारे में तो क्या कोई F.I.R जहां अपराद घडित हुआ है उससे अलग किसी और पुलिस थाने में दर्ज हो सकती है या फिर जीरो F.I.R क्या होता है आज हम इस विशे में चर्चा करने वाले हैं तो चर्चा पे जाने के पहले मैं आप सभी से अनुरूद करूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो क्रिपया चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ के साथ आप बेल बटन को जरूर दबा दें ताकि इस चैनल पे अपलोड होने वाले जो वीडियोस हैं उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए तो चलिए सुरुवात करते हैं आज के इस विशे पे कि अगर कोई घटना की कहीं और हुई है और जो शिकायत करता है वो किसी दूसरे पुल स्टेशन में जाके उस घटना के बारे में शिकायत दर्ज करता है तो क्या उसके शिकायत पे F.I.R. दर्ज होगी जिब बिलकुल होगी भारतिय सरोच नियाले ने अपने कई नेड़ने अपने कई सारे कई सारे जज्ज्मेंट में इस बात को कह चुका है खासकर ललिता कुमारी वर्सेल स्टेट ऑफ यूपी में इसमें एक कॉंस्टिटूशनल बेंच बैठा था एक समयधानिक पीठ ने इस बात का जिक कारी मिलती है तो उसे तुरंत अपने फायर में दर्ज करना चाहिए लेकिन अगर जो घटना है जो घटना अस्थल है वह कहीं और है और जो सिकायत करता है वह दूसरे पुलिस स्टेशन में जाकि उसकी सिकायत कर रहे हैं तो क्या ऐसी स्तिति में यह संभव है जी हां इसके ही के लिए यह शंबधय इसह हम कहते हैं जीरो एफए यार अच अब जी जीरो एफाईर होता क्या है जब किसी ताने में को इंआ डर्ज होता है और अगर किस ताने में चोणी की कोई घटना दर्ज होई तो उसे का एकटित obtuk माल लिजे कि उसका F.I.R. नंबर है 133 बटा 2021 इसका मतलब यह होता है कि 2021 में यह 133 वा नंबर का अपराद उस थाने में घटित हुआ था तो यह F.I.R. नंबर होता है लेकिन अगर कोई घटना कहीं और किसी और पुलिस थाने किया और उसका रिपोर्ट कहीं और होता है जिस पे जो पुलिस अधिकारी है उसका एंशन नहीं करते हैं बल्कि यह जो केस ऐ वो उस जो जहां पर घटना होगा उस फुलिस थाने को र्रीफर कर दिया आठा है तो इसे हम कहते हैं जीरो एस तो यह वीडियो हमारा इस 0FIR के उपर था आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताएं और अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो शेर जरूर करें और एक बर फिर आप सभी से अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें मैं मिलता हूं फिर एक नए